नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल चरीत्र ज्यान में दोस्तो वास्तु सास्त्र के मुताबिक तुलसी के पोथे के पास कभी भी ना रखे यह पांथ चीजे नहीं तो घर में नकारत्मक उर्जा वास करेगी और घर हो जाएगा बरबाद जी हाँ दोस्तो सास्त्रों में तुलसी के पोथे को बहुती पवित्र और मालक्ष्मी का स्वरूप माना गया है कहां जाता है कि जिस गर में तुलसी का पोधा होता है वह गर हमेशा खुसियों से बरा रहता है दोस्तो मान्यताओं के अनुसार तुलसी का पोधा यदि आपके घर के आंगन में लगाया चाए तो घर में कभी भी नकारत्मक उर्चा नहीं आती जी हाँ दोस्तो वो ऐसी कौन सी चीजे है जो हमें तुलसी के पोधे के पास कभी नहीं रखनी चाहिए इसे जानने के लिए आप इस वीडियो को अंतक जरूर देखते रहे दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप माता लक्ष्मी को मानते है तो कमेंट बॉक्स में जै मा लक्ष्मी जरूर लिख दे साथ ही दोस्तो माता लक्षमी के लिए एक लाइक और एक शेर जरूर कर दे तो चलिए दोस्तो आज का वीडियो शुरू करते है दोस्तो नंबर एक पर कहां जाता है कि तुलसी के पोधे के पास कभी भी जूते या चपल ना रखे जी हाँ दोस्तों, जिस तरह से मंदिर में जूते और चपलों के साथ प्रवेश नहीं किया चाता, ठीक उसी तरह तुलसी के आसपास जूते चपल ना रखे क्योंकि तुलसी को देवी लक्ष्मी का ही एक स्वरूप माना चाता है यदि आप भी तुलसी के आसपास जूते या चपल रखते हैं तो उन्हें तुरंट हटा लिजे नहीं तो घर में आजाएगी दरिद्रता दोस्तों नंबर दो पर बताया गया है कि तुलसी के पौधे के पास रात को जल ना रखे जीहां दोस्तों सास्त्रों के अनुसार संधियाकाल या रातरी के समय तुलसी के आसपास जल नहीं रखना चाहिए और ना ही शाम को तुलसी को जल अरपित करना चाहिए जीहां दोस्तों तुलसी को हमेशा सुबस्थान करने के बाद ही चल चड़ाना चाहिए और साथी तुलसी के पास जल बरा हुआ खाली पात्रक कभी भी नहीं रखना चाहिए ऐसा करने से आपके घर में वास्तु दोस्त लगने के साथ साथ आर्थिक परेशानियों का सामना भी आपको करना पड़ सकता है इसके बाद तुलसी के पोते के पास कभी भी गंदगी ना रखे जी हाँ दोस्तों अगर हमारे घर के आंगन में अगर तुलसी का पोता लगाया गया है तो तुलसी के पोते के आसपास वाली जग़ को हमेशा ही साप सुतरा रखना चाहिए क्योंकि आंगन में लगा तूलसी का पोधा हमेशा ही सकारत्मक उर्जा का संचार करने के साथ साथ सांती भी प्रदान करता है यदि आप तूलसी के पोधे के आसपास सफाई नहीं रखते तो आपके घर में हमेशा असांती का माहूल बना रहेगा दोस्तो नमबर चार पर बताया गया है कि तुलसी के पौधे के पास कभी भी गिला कपड़ा ना रखे जी हाँ दोस्तो सास्त्रों के मुताबिक तुलसी के पौधे के पास पवित्रत का खास ख्याल रखना चाहिए इसलिए तूलसी के पास कभी भी गिला कपड़ा ना रखे और ना ही कपड़े धोने के बाद तूलसी के पास सुखाना चाहिए अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके घर में आर्थिक परेशानिया हो सकती है नंबर पांच पर दोस्तों कहा जाता है कि तुलसी के पौथे के पास कभी भी गणेश जी की मुर्ती ना रखे जी हाँ दोस्तों बहुत से लोगों की यहाँ आदत होती है कि वह तुलसी के पौथे के पास किसी अन्य देवी देवताओं की मुर्ती को रख देते है लेकिन दोस्तो सास्त्रों की माने तो तुलसी के पोथे के पास विशेशकर गनेश जी की प्रतिमा को कभी भी नहीं रखना चाहिए क्योंकि गनेश जी की पुझा में तुलसी का चड़ाव नहीं किया जाता इसलिए आप गलती से भी तुलसी के पोथे के पास गणेश्ची की प्रतिमा को ना रखे तो दोस्तो ये तो थी वो 5 चीजे जो गलती से भी आपको तुलसी के पोथे के पास नहीं रखनी चाहिए तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर पसंद आये तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कनाना भुले धन्यवाद